Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट NCERT बुक, NCERT एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक, वो भी आपको कंप्लीट सॉल्यूशंस के साथ और कंप्लीट थ्योरी के साथ यहाँ प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको यहाँ पे तैयारी करवा रहा है एनटीएसई एग्जाम और ओलंपियाड एग्जाम्स की, और ये सारा कंटेंट है 100% फ्री एजुकेशन के साथ, वो भी बेस्ट कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के थ्रू ही आपको यहाँ पे डिलीवर किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। इस वीडियो में हम लोग क्या कवर कर रहे हैं, तो इस वीडियो में हम लोग class 6 स्टूडेंट्स के लिए exercise 14.1 कवर कर रहे हैं। अब ये है Chapter नंबर 14 जो आपकी NCERT बुक से है, और Chapter का नाम आप जैसे मेरे पीछे देख रहे हैं वो है practical geometry. तो एक बहुत प्यारा सा Chapter, एक अच्छा सा Chapter, लेकिन इस एक्सरसाइज का सॉल्यूशन देखने से पहले मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने थ्योरी लेक्चर पूरा अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। थ्योरी लेक्चर जो कि मैंने पार्ट 1 दिया था इसी टॉपिक practical geometry का, जहां पे मैंने आपको आ, कुछ ज्ञान दिया था, आपको कुछ चीज़ें सिखाई थी कि ज्योमेट्री बॉक्स में मिलने वाले टूल्स जो हैं उनके नाम क्या होते हैं। वहां पे मैंने आपको कंस्ट्रक्शन सिखाया था सिर्फ सर्कल का, लाइन का, तो दो कंस्ट्रक्शन आपने सीखे थे पार्ट 1 में, और मैंने आपको वहां पे दो वर्ड्स का डिफरेंस भी बताया था कि लाइन कब बोलते हैं, लाइन सेगमेंट कब बोला जाता है, वर्ड आर्क का क्या मतलब होता है। तो अगर आपने वीडियो अटेंड नहीं की है तो पहले पूरी थ्योरी लेक्चर को अटेंड करिए और उसी के बाद आप एक्सरसाइज पे आइएगा। क्लियर है? तो चलिए इस एक्सरसाइज में जो NCERT बुक से है, इस NCERT बुक में एक्सरसाइज नंबर 14.1 का जो पहला सवाल है वो सिंपल सा एक कंस्ट्रक्शन है, जैसा आप मेरे पीछे देख रहे हैं। यही सिमिलर क्वेश्चन है कि draw the circle of radius 3.2 centimetre. आप एक ऐसे सर्कल बनाइए जिसका जो रेडियस है वो 3.2 सेंटीमीटर है। तो थ्योरी लेक्चर में मैंने आपको वर्ड रेडियस भी समझाया था। रेडियस का मतलब वो डिस्टेंस जो कि फिक्स्ड पॉइंट से रिवॉल्विंग पॉइंट का होगा, मतलब ऐसे पॉइंट जो कि एक फिक्स्ड पॉइंट से एक 3.2 सेंटीमीटर की दूरी पे हैं और एक आउटर सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं, मतलब एक पाथ जब ट्रेस हो रहा है, तो आपने रेडियस वर्ड समझा था थ्योरी लेक्चर के अंदर। क्लियर है? तो यहाँ पे आप समझिएगा कि देखिए ड्रॉ कैसे करना है। तो जब भी इस तरह का सवाल आए तो आपको पहले तो वर्ड सॉल्यूशन लिखना है, ठीक है, और आपको गिवन क्या है वो यहाँ पे लिखना जरूरी है। तो आपको यहाँ पे क्या गिवन है, आपको गिवन है सर्कल का रेडियस, तो रेडियस ऑफ सर्कल आपको नोन है, देखिएगा रेडियस ऑफ सर्कल, और सर्कल का रेडियस कितना दिया है यहाँ पे, तो ये हमें दिया है 3.2 सेंटीमीटर।
3.2 सेंटीमीटर का आपको रेडियस गिवन है। चलिए ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन बोला है तो आपको यहाँ पे वर्ड लिखना है कंस्ट्रक्शन और चीज़ों को कंस्ट्रक्ट करके दिखाना है। अब आपको ये चीज़ थ्योरी लेक्चर में सिखाया था कि जब भी सर्कल का कंस्ट्रक्शन करना है तो दो चीज़ों का आपको यूज़ करना है, मैं तो कहूँगा तीन चीज़ों का यूज़ करना है। एक आपकी पेंसिल है, दूसरा आपका कंपासेस है और तीसरा आपको यहाँ यूज़ करना है रूलर का। तो सबसे पहले तो आपको रूलर लेना है, सबसे पहले आपको रूलर लेना है और रूलर को कहीं पे रख के, ठीक है, वहां पे रफ वर्क में आप एक 3.2 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करिए, ठीक है। अब 3.2 सेंटीमीटर की जैसे ही आप लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, तो इस लाइन से आप फिर रूलर को रिमूव कर दीजिए। अब देखिए मैंने रूलर रिमूव कर दिया, ठीक है। अब मुझे कंपासेस लेने हैं और मुझे कंपासेस लेके इस डिस्टेंस को मेजर करना है। Compasses, with the help of compasses मुझे ये डिस्टेंस मेजर करना है। इसको पिक करना है और यहाँ पे प्लेन पे कहीं पे भी एक पॉइंट पे रख के, ठीक है, तो आपको प्लेन पे एक पॉइंट मार्क करना है और इस दूरी का 3.2 दूरी का आप कंपास यहाँ पे रख के, आप यहाँ पे रख के एक बढ़िया सा यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है, वो भी एक बार में। तो आपको एक बार में सर्कल ड्रॉ करना है। तो आप पहले तो पॉइंट मार्क करिए, आपको पॉइंट मार्क करना है। चलिए यहाँ पे देखिएगा, मैं ये पॉइंट मार्क कर देता हूँ। उसके बाद कंपास पिक करके 3.2 की दूरी पे आप कुछ पॉइंट्स मार्क कर दीजिए, मतलब कुछ सर्कल, एक पाथ ट्रेस कर दीजिए इस तरीके से कि ये एक ही बार में बनी हो, ठीक है। तो बीच में कहीं भी आपको गैप या ओवर हैंडराइटिंग नहीं दिखनी चाहिए। अब ये जो आपने दूरी बनाई है ये 3.2 सेंटीमीटर की दूरी है, ये 3.2 सेंटीमीटर का रेडियस आपको मिल गया। इस फिक्स पॉइंट को आप पॉइंट ओ बोल दीजिए। बस इतना ही आपको काम करना है, ये सर्कल बन गया 3.2 सेंटीमीटर। अब इसके बाद आपको जो मेन काम करना है वो है स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लिखना है। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन का क्या मतलब है? तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन मतलब आपने ये कंस्ट्रक्शन कैसे किया, आपने सर्कल कैसे बनाया, आपको ये स्टेप्स में लिख के बताना है। तो अगर आपने थ्योरी लेक्चर अटेंड किया है तो वहां पे मैंने आपको कुछ पांच स्टेप्स, चार स्टेप्स फॉलो करने को बोले थे, बस वही स्टेप्स हमें यहाँ लिखने हैं। क्लियर है? तो चलिए स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में जो पहला पॉइंट आया है वो ये कि यूजिंग रूलर, हमने जैसे जैसे जो किया है वो बस हमें टीचर को लिख के देना है। तो यूजिंग रूलर, ठीक है, मार्क 3.2 centimetre in rough, ठीक है। तो कहीं पे 3.2 सेंटीमीटर के हमें मार्किंग करनी है using the ruler mark 3.2 centimetre line segment, हमें एक लाइन सेगमेंट बनानी है, लाइन सेगमेंट, ठीक है। तो mark 3.2 centimetre line segment using ruler, mark 3.2 centimetre line segment in rough work, कहीं ना कहीं रफ में ये काम करना है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा वही आया। सेकंड फिर हमने क्या किया, हमने कंपासेस लिए, तो यूजिंग कंपास, हम यहाँ पे लिखेंगे यूजिंग कंपास, ठीक है, मेजर 3.2 सेंटीमीटर। तो ये जो आपने 3.2 सेंटीमीटर की लाइन बनाई थी, ठीक है, मान लीजिए आपने 3.2 सेंटीमीटर की कहीं रफ में लाइन बनाई थी, आपको कंपासेस का यूज करके, तो यहाँ पे कंपास नहीं वर्ड कंपासेस आएगा, यूजिंग कंपासेस मेजर 3.2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपने मेजर कर लिया। थर्ड पॉइंट क्या, थर्ड पॉइंट में आपने इन अ प्लेन या ऑन अ प्लेन, अगर मैं ऐसा बोल दूं कि एक प्लेन के ऊपर, on a plane mark point O, mark point O comma and taking point O as a fixed point, as fixed point, as a fixed point, draw a circle in one instance, in one instance. ये सर लिखना ज़रूरी है, तो यस ये ज़रूरी है क्योंकि हमें बताना है कि हमने जो सर्कल बनाया है वो एक ही इंस्टेंस में बनाया है, ठीक है। तो on a plane mark point O and taking O as a fixed point draw a circle in one instance, ठीक है, with help of compasses, with compasses, with compasses measuring 3.2 centimetre, जिसका मेजरमेंट मेजरिंग 3.2 सेंटीमीटर। तो देखिए मैं जानबूझ के बोल के भी लिख रहा हूँ, रीज़न उसका ये है कि अगर आपको हैंडराइटिंग में कहीं इशू आ रहा है, कोई लेटर समझ नहीं आ रहा, तो आप सुन सुन के लिखते जाएं अपने कॉपी में। तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन यस लिखना ज़रूरी है। कई बच्चे पूछते हैं सर ये लिखना ज़रूरी है, तो हाँ, अगर क्वेश्चन 2 मार्क्स या 3 मार्क्स में आया है तो आपको ड्राइंग भी बनानी है, आपको स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लिखने हैं, आपने कौन से पॉइंट को क्या माना वो सब आपको लिख के बताना है, ठीक है। ये पॉइंट आपको जो यहाँ पे मिला है, इस पॉइंट को मैं ए कर दूंगा और यहाँ पे बोलूंगा कि ओ ए इज 3.2 सेंटीमीटर, रेडियस आपका 3.2 सेंटीमीटर का आया। वैसे वो लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे थर्ड पॉइंट में चीज़ें समझ आ रही हैं। तो यहाँ पे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखना ज़रूरी है, आपको कंस्ट्रक्शन करके दिखाना है अगर क्वेश्चन 2 से 3 मार्क्स का आ रहा है, ठीक है। और अगर ये 1 मार्क्स में आया है तो आपको स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं लिखनी, आपको सिर्फ सर्कल बना के आना है, ठीक है, आपको कंस्ट्रक्शन करके दिखाना है। वैसे तो ये क्वेश्चन 2 से 3 मार्क्स में आएगा।
तो exercise 14.1 का क्वेश्चन नंबर वन हमने कर लिया है सॉल्व। <clears throat> मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। With the same centre O, वो कह रहा है कि एक सेंटर लीजिए प्लेन के ऊपर विद सेंटर ओ, ठीक है, आपको दो सर्कल ड्रॉ करने हैं, ड्रॉ टू सर्कल्स। अभी सेंटर एक ही है, सर्कल दो बनेंगे, ठीक है। एक का रेडियस फोर सेंटीमीटर है और एक का रेडियस 2.5 सेंटीमीटर है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको रूलर लेना है और रूलर से किसी रफ वर्क की जगह पे आपको सबसे पहले तो एक लाइन स्ट्रेट ड्रॉ करनी है, ठीक है। मान लीजिए फाइव सेंटीमीटर की मैंने लाइन स्ट्रेट ड्रॉ कर दी। इसकी लाइन फाइव सेंटीमीटर पे आपको दो पॉइंट मार्क करने हैं, एक पॉइंट आपको फोर सेंटीमीटर पे, एक 2.5 सेंटीमीटर पे। तो ये 2.5 सेंटीमीटर और ये फोर सेंटीमीटर, मैं ऐसा बोल देता हूँ ये 2.5 सेंटीमीटर है, ये फोर सेंटीमीटर है। तो आपको एक पाँच सेंटीमीटर की रफ में कहीं लाइन ड्रॉ करके उसके ऊपर 2.5 और 4 भी ड्रॉ करना है। रूलर को हटा दीजिए, अभी यहाँ से आपको रूलर हटाना है, तो ये देखिए मैंने रूलर हटा दिया। अब ये आपके पास एक स्ट्रेट लाइन है, आपको कंपास लेना है, कंपासेस लेके आपको 2.5 मेजर करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने 2.5 मेजर किया, दो मिनट होल्ड करिएगा। चलिए देखिए मैंने 2.5 मेजर किया, फिर मुझे इसको पिक करना है, इस ओ पॉइंट को फिक्स मानते हुए मुझे एक 2.5 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ करना है। क्लियर है ये चीज? तो इस तरीके से आपको चीजें सॉल्व करनी है। तो ये आपने 2.5 सेंटीमीटर का सर्कल बनाया, फिर उसके बाद आपको कंपास का दोनों आर्म्स और ओपन करने हैं, फिर 4 सेंटीमीटर नापना है। तो 0 टू 4 नाप के आप इसी पॉइंट पे रख के एक 4 सेंटीमीटर का सर्कल बना दीजिए। तो 4 सेंटीमीटर 2.5 ऑलरेडी था, तो 4 सेंटीमीटर का सर्कल भी हम यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे। क्लियर है? तो पॉइंट एक ही आएगा, बस जो सर्कल आएंगे वो दो अलग-अलग सर्कल आपको यहाँ दिखेंगे। तो देखिए मेरे पास क्योंकि यहाँ पे कंपास नहीं है, ठीक है, आप एक काम कर सकते हैं कि आप मेरे साथ-साथ बनाते जाइए, मैं जैसा बोलता जा रहा हूँ वैसा आपको बनाना है। तो ये जो दूरी है ये दूरी 2.5 सेंटीमीटर की है, और ये जो दूरी है बाहर वाला आउटर सर्कल, ये दूरी है आपकी 4 सेंटीमीटर की। तो मैं यहाँ पे 2.5 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर लिख देता हूँ, ठीक है, और इस पॉइंट को ओ मार्क कर देता हूँ। और अब यहाँ पे मुझे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लिखना है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। चलिए देखिएगा स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में आप क्या करेंगे, तो यहाँ पे जैसा बोला है वो आपने कैसे काम किया वो आपको लिखना है। तो सबसे पहला काम मैंने क्या किया, मैंने एक रफ वर्क में रूलर लेके, तो यूजिंग या draw a line, draw Draw two line segments, हमने दो लाइन सेगमेंट्स बनाने हैं, ठीक है। तो दो लाइन सेगमेंट कौन कौन से, एक 2.5 एक 4, ऐसा बोल देते हैं, या फिर सिंगल 5 सेंटीमीटर की एक लाइन सेगमेंट बोल दीजिए। तो draw two line segments of 2.5 centimetre and 4 centimetre in rough, कहीं रफ में आपको ये काम करना है, ठीक है। और थर्ड सेकेंड पॉइंट में यूजिंग कंपास, कंपास का यूज करते हुए, तो यूजिंग कंपास, ठीक है, आपको कंपासेस का यूज करना है, तो यूजिंग कंपासेस, ठीक है। अब कंपासेस का यूज करते हुए measure, measure 2.5 centimetre and draw a circle with centre O, with centre O. Clear है? सेंटर ओ को सेंटर मानते हुए, ठीक है, 2.5 सेंटीमीटर यहां से मेजर करते हुए आप यूजिंग कंपासेस एक सर्कल ड्रॉ कर देंगे। तो ये हमने कर दिया। फिर थर्ड पॉइंट में आप क्या करेंगे, तो थर्ड पॉइंट में अगेन फिर से आप यही काम करेंगे। तो again using compasses, using compasses draw circle, draw circle measuring 4 centimetre, 4 centimetre का सर्कल, ठीक है, आपको with same centre, with same centre O, ये भी लिखना जरूरी है, with same centre O, with same centre O as shown above या एज शोन बिलो। आप ड्राइंग जहां पे भी बनाएं, आप पहले ड्राइंग बना रहे हैं तो अबव लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपने तीन पॉइंट में बता दिया आपने सर्कल का कंस्ट्रक्शन कैसे किया। तो यहाँ पे एक्सरसाइज 14.1 का दो क्वेश्चन हम कर चुके हैं, टोटल 5 क्वेश्चंस हैं। तो एक छोटी सी वीडियो है, इसके अंदर पूरे 5 क्वेश्चन वॉच करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताते जाइए, ठीक है। अगर कोई इशू आ रहा है तो डेफिनेटली हम उसको भी फिर बाद में रिजॉल्व करवाएंगे। चलिए यहाँ पे देखिएगा, draw a circle and any two of its diameters. वो कह रहा है कोई भी एक सर्कल ड्रॉ करिए। तो चलिए मैंने ये सर्कल ड्रॉ कर दिया। और डायामीटर किसको बोलते हैं, तो सर्कल के अंदर डायामीटर मतलब जब रेडियस को आप डबल कर देते हो, या ऐसा बोलो एक ऐसी लाइन जो सर्कल के अंदर बने और वो सर्कल के सेंटर से होके पास करे। तो देखो सर्कल के सेंटर से ये लाइन गई और पास हो गई, तो ये डायामीटर कहलाएगा। तो इन्होंने बोला draw a circle in any two of its diameter, और इसके कोई भी दो डायामीटर बनाइए। तो एक मैंने रेड लाइन से बनाया, एक मैं ये ब्लू लाइन से बना देता हूँ। ये मैंने यहाँ पर इसके दो डायामीटर बना दिए।
If you join the ends of this diameter, अब एक एंड ये है, एक एंड ये है, वो कह रहा है अगर आप इनके एंड्स को ज्वाइन कर देते हो, ठीक है, तो ये देखो मैंने दोनों डायामीटर्स के एंड को ज्वाइन कर दिया, ठीक है, तो what is the figure obtained, आपको क्या फिगर मिलेगा, तो ये फिगर मिलेगा। ये क्वेश्चन का ए पार्ट था, यहां तक मैं बोल देता हूं, ठीक है, तो यहां से लेके यहां तक ये फिगर हमें मिल रहा है, जो उन्होंने बोला वो हमने कर दिया। तो सिंपल ये सर्कल बनाना कैसे है, तो आप किसी भी मेजरमेंट का कंपास से आप सर्कल ड्रॉ करेंगे, रूलर का यूज करके कोई भी डायगोनल बना दिए किसी भी डायरेक्शन में, ठीक है, और एंड पॉइंट को ज्वाइन कर दीजिए, ऐसा कुछ आपको फिगर मिलेगा, ठीक है। What figure is obtained if the diameters are perpendicular. अब यहां पर देखिएगा एक ड्राइंग और बनेगी, तो सेम रेडियस, अब जो आपने कंपास यहां यूज किया था वही कंपास अब आपको दोबारा से यूज करना है, सेम रेडियस का एक सर्कल और बनाना है, ठीक है। अब वो कह रहा है अगर ये डायगोनल्स कहलाएंगे, तो ये डायगोनल्स मतलब सेंटर पॉइंट से जो क्रॉस होके निकल रहा है, अगर वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, मान लीजिए यहां से ये लाइन क्रॉस हुई, वर्ड जो है परपेंडिकुलर, इस वर्ड का मतलब है कि जब भी कोई दो लाइन किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती हैं तो वहां पे 90 डिग्री का एंगल बनता है और चार 90 डिग्री के एंगल आपको बनते हुए नजर आएंगे। ये बन गया आपका परपेंडिकुलर। एक लाइन जब दूसरी लाइन को क्रॉस करती है तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे 90 डिग्री का एंगल बनता है, ठीक है। तो एक लाइन दूसरी लाइन को कट करने वाले पॉइंट पे जहां 90 डिग्री का एंगल बन रहा है वहां पे हम कहते हैं एक लाइन दूसरी लाइन के परपेंडिकुलर है। क्लियर है? अभी वो कह रहा है what figure is obtained if the diameters are perpendicular. वो कह रहा है अगर डायमीटर परपेंडिकुलर होंगे टू ईच अदर, ठीक है, तो हमें कैसा फिगर मिलेगा। तो इस केस में हमें कुछ ऐसा फिगर मिलेगा अगर मैंने इन दोनों को ज्वाइन कर दिया, ठीक है, तो हमें मिलेगा एक स्क्वायर, या हम ऐसा बोलते हैं हमें मिलेगा एक रोम्बस बोल दो, तो हमें जो फिगर मिलेगा वो रोम्बस होगा। हम ऐसा वर्ड रोम्बस इसलिए बोल पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो डायामीटर्स हैं वो एज अ डायगोनल काम करेंगे, ठीक है, और सेंटर पे क्योंकि 90 डिग्री का एंगल बन रहा है तो सेमी सर्कल में ऊपर बनने वाला एंगल भी 90 डिग्री का होता है। ये प्रॉपर्टी आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। तो मैं इसको रोम्बस क्यों बोल रहा हूँ, या तो रोम्बस बोलूंगा या मैं इसको स्क्वायर बोलूंगा, ठीक है। और इसको चेक कैसे करूंगा कि जो मैं बोल रहा हूं वो मैं सही बोल रहा हूं, तो इसके लिए आप चीज समझना, या तो मैं इसको स्क्वायर बोलूंगा। अब क्यों बोलूंगा, क्योंकि रोम्बस और स्क्वायर में, इन स्क्वायर, यहां पे मैं लिख के भी आऊंगा, in square diagonals bisect each other, तो डायगोनल्स नहीं, सॉरी डायगोनल्स, हाँ, in a square diagonals bisect each other, तो in square diagonals Bisect each other. Bisect का मतलब दो इक्वल पार्ट में वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। तो आप यहाँ पे देखिएगा, अगर आप नेम नाम देंगे ए बी सी और इस पॉइंट को डी और सेंटर पॉइंट को अगर आप नाम ओ देंगे, तो यहाँ पे देखिएगा आप एक चीज आपको देखने को मिलेगी कि जो ए ओ है वो ओ सी के इक्वल है, रेडियस है ना, इस सर्कल का रेडियस है, ये वाला पार्ट इस पार्ट के इक्वल है। अब बी ओ भी रेडियस है तो ये वाला पार्ट भी इस पार्ट के इक्वल है। तो diagonals bisect each other and centre में 90 डिग्री का एंगल। तो यस, उन्होंने तो क्वेश्चन में बोला था परपेंडिकुलर बनना है, and also diagonals are perpendicular, तो डायगोनल्स आर परपेंडिकुलर, ये प्रॉपर्टी अगर पता होगी तो इसी कारण आप इसको स्क्वायर बोल पाएंगे। इस केस में कैसा फिगर बन रहा है, और अगर डायामीटर्स परपेंडिकुलर होंगे तो क्या फिगर बनेगा? तो हम कहेंगे अगर डायगोनल्स परपेंडिकुलर होंगे, मतलब डायामीटर अगर परपेंडिकुलर होंगे तो इस केस में आपको एक स्क्वायर मिलेगा। और ये आप चेक कैसे करोगे, तो चेक कैसे करोगे वो हमें दिख रहा है कि भाई हमें प्रॉपर्टी पता है, using the property of square. और स्क्वायर की प्रॉपर्टी कहती है कि डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं और सेंटर में 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। तो वही प्रॉपर्टी देख के मैंने यहाँ पे स्क्वायर बोला। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर थ्री कैसे करना था वो आपने देख लिया। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। Draw any circle and mark point A B and C such that, वो कह रहा है आप कोई भी एक सर्कल ड्रॉ करिए। तो देखो मैंने कोई भी एक सर्कल बना दिया, ठीक है। A is on the circle. अब यहां पे वर्ड्स को समझना है, ऑन कब बोलते हैं, इन कब बोलते हैं, इंटीरियर का मतलब क्या होता है, एक्सटीरियर का मतलब क्या होता है। तो देखिए ऑन का मतलब पर, यहां पे वर्ड्स को समझना, ठीक है। सर्कल पर, ये हिंदी वर्ड पर। अब किसी चीज पर पॉइंट होगा मतलब सर्कल पर पॉइंट होगा, मतलब सर्कल के जब बाउंड्री पे, ठीक है, सर्कल के जब बाउंड्री पे कोई पॉइंट होता है तो ऐसे पॉइंट को हम कहते हैं this point is on the circle. On मतलब यहां पे ए पॉइंट यहां आपको दिखेगा। क्लियर है? अब B is in the interior of the circle. Interior का मतलब है सर्कल के अंदर, तो B is a point in the interior of the circle. C is in the exterior of the circle, circle के बाहर, तो इन द एक्सटीरियर, एक्सटीरियर का मतलब बाहर। तो ये रहा वो ड्राइंग जो इन्होंने हमसे मांगा, हमने बना दिया, खत्म बात, इतना आसान है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा हो गया, इसमें कोई स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं आएगा। Last question, इस क्वेश्चन को देखिएगा, देखिए लास्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, let A B be the centres of two circles of equal radii. वो कह रहा है ए और बी दो सर्कल के सेंटर्स हैं, एक सर्कल ये ले लो, एक सर्कल ये ले लो। अब इसका सेंटर है ए और इसका सेंटर है बी, ये ऐसा बोल रहा है। तो लेट, अभी देखो मैं रफ ड्राइंग आपको बना के दिखा रहा हूं, ये कोई फिक्स ड्राइंग नहीं है। कंडीशन क्या क्या बोल रहे हैं हम वो देख रहे हैं। ये बोल रहा है let A B be the centres of two circles of equal radius. यहां से ये जो रेडियस है ना, ये मैं बोल देता हूं, ये है पॉइंट तुम्हारा ए सी, और यहां से इसको ज्वाइन करवा रहा हूं तो ये पॉइंट है हमारा बी डी। तो ये बोलना चाह रहा है कि दोनों सर्कल का जो रेडियस है वो सिमिलर है, सेम है, ऐसा ये बोल रहा है। तो let A B be the centres of two circles of equal radii, draw them so that each one of them, ठीक है, अभी इनको इस तरीके से बनाना है कि so that each one of them passes through the centre of the other. अच्छा, अभी ये क्या बोल रहा है कि इस तरीके से ड्राइंग बनाइए कि ये जो रेडियस है, रेडियस बनाने पे, ठीक है, हर सर्कल पास हो दूसरे सर्कल के सेंटर से। मतलब अगर आप कोई भी दो पॉइंट ले लेते हो, ठीक है, आप जब सर्कल बनाएंगे तो आपको ऐसे सर्कल बनाना है कि वो सर्कल इस पॉइंट से पास हो, और ये है पॉइंट बी पॉइंट और ये है पॉइंट ए पॉइंट, ठीक है, और जो बी है, बी जो सर्कल है, ये सर्कल पास हो ए पॉइंट से। ये ऐसा बोल रहा है कि ये ए पॉइंट से पास हो। मतलब इससे हमें क्या समझ आ रहा है कि एक सर्कल दूसरे सर्कल पे इंटरसेक्ट हो रहा है, ठीक है, एक सर्कल दूसरे सर्कल पर आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके का सर्कल बनाने को वो लोग बात कर रहे हैं, अलग-अलग बनाने को वो नहीं बोल रहे। तो चलिए देखिएगा ये कैसे बनाना है। तो बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, पेन चूज कर लेते हैं। चलिए यहाँ पे देखिएगा, let A B be the centers of two circles of equal radius, draw them so that each one of them passes through the center of the other. Let them intersect at C and D. अच्छा, यहाँ पे ये बोला है जब एक सर्कल दूसरे सर्कल को क्रॉस करेगा तो ये जो है और ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये इसका सेंटर है और ये पॉइंट इस सर्कल का सेंटर है, ठीक है। ये जहां पे मैच कर रहे हैं वहां पे पॉइंट आपको सी और डी बोलना है। तो ये भी हमने कर दिया रफ वर्क में। तो let A B be the centre of two circles of equal radii, draw them so that each one of them passes through the centre of the other, let them intersect at C and D, कर लिया। Examine Whether A B and C D, आपको ये एग्जामिन करना है कि ये जो ए बी है और ये जो सी डी है, ठीक है, आर एट राइट एंगल्स, क्या ये राइट एंगल्स बना रहे हैं? तो ये चीज आपको एग्जामिन करनी है। अब देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे करना है, अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं बोर्ड क्लियर। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे जो गिवन है उन सबको लिख लेते हैं। तो हमें गिवन क्या है, तो टू सर्कल्स, टू सर्कल्स जिनका मेजरमेंट नहीं दिया, पहली बात, ठीक है। हमें बस ये बोला है two circles with centre, with centre A and B, जिनका सेंटर पॉइंट क्या दिया है, ए और बी दिया है। तो two circles with centre A and B of equal radius, ठीक है, where, where, where radius of circle A is equals to radius of circle B, ऐसा बोला है, ठीक है। और ये दोनों जो सर्कल हैं वो एक दूसरे के सेंटर पॉइंट से इंटरसेक्ट होके पास हो रहे हैं। तो ये लिखने की जरूरत नहीं है, हम ड्रॉ करके दिखाते हैं। देखो हमें क्या करना है। तो सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं कि एज गिवन लिख देते हैं, कि एज गिवन या according to the given condition, हम ऐसा लिख देते हैं clearly, according to given condition, according to the given condition, जैसी कंडीशन बोली है तो radius, radius of circle A is equals to circle B बोला है ना, तो हम यहां पे बोलेंगे radii A B is equals to B A. मैंने ऐसे क्यों बोला, देखो जब मैं दो सर्कल बना रहा था, मान लो ये दो सर्कल मैंने बनाए और इन दोनों सर्कल के, ठीक है, सेंटर से आपको देखो यहाँ पे ए पॉइंट यहाँ आएगा, बी पॉइंट यहाँ आएगा, ये चीज तो बहुत क्लियर हो गई है कि भाई ए और बी कहाँ लाई करेगा। अब दूसरा जो सर्कल बनेगा ना वो इस सर्कल के लिए एज अ रेडियस काम करेगा। तो सर्कल तो ऐसे ही बनेगा, ये सर्कल अपन ने बनाया, ये एकदम सही सर्कल है, ये देखिएगा इस तरीके से आपका सर्कल बनेगा। तो आपको क्या करना है, कुल मिला के आपको रेडियाई एक लेना है जहां पे आपको ये बोलना है कि लेट द पॉइंट ओ, ठीक है, तो A O, radii A O is equals to B O, AO BO के इक्वल है, ठीक है, and A is the center of this circle with center A and B is the circle of this center जिसका पॉइंट B है, ठीक है। तो ये दोनों सेंटर्स हैं। अभी ये पॉइंट है आपका C और ये पॉइंट है D, इन दोनों पॉइंट्स को आप ज्वाइन कर दीजिए। तो जब मैं इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करूंगा, इसको देखिए यहाँ पर ये बीच में से इसके क्रॉस होता हुआ निकलेगा। अभी हमें क्या करना है, तो according to the given condition radii AO is equals to BO, तो construct two circles as shown, construct two circles as shown, जैसा कि दिखाया गया है आप ऐसे दो सर्कल्स बनाइए। तो इस पॉइंट को हम AO बोलेंगे। अब देखिए आप क्या करेंगे, आप एक काम करिए, पूरी AB ले लीजिए 5 सेंटीमीटर की। अब जैसे ही आप AB 5 सेंटीमीटर लेंगे तो AO का डिस्टेंस आपको 2.5 सेंटीमीटर मिलेगा। यहाँ पे एक काम करिए, पूरा AB बना दीजिए 6 सेंटीमीटर की स्ट्रेट लाइन। तो 6 सेंटीमीटर की स्ट्रेट लाइन लेंगे, आपको AO 3 centimetre, BO 3 centimetre लेके, ठीक है, तो आपको तो 6 सेंटीमीटर का रेडियस लेके A पे रख के 6 सेंटीमीटर का आपको एक सर्कल बनाना है, 6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपको AB टोटल 6 लेना है, पहली बात। दूसरा, आपको B पे रख के यहां पे आपको एक B को सेंटर मानते हुए दूसरा सर्कल रोटेट कर देना है। तो यहाँ पे हम वही लिख लेते हैं, तो construct two circles as shown. Steps of construction अगर आपको लिखनी है तो वो लिख लीजिए। देखिए स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में क्या आएगा, तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में मैं यहां लिख रहा हूं पहला point, draw draw line segment AB, comma taking AB as radius, taking AB as radius, AB को रेडियस मानते हुए, ठीक है, तो taking AB as radius, AB को रेडियस मानते हुए and A as a fixed point, देखिएगा, and radius and sorry and taking AB as radius and fixed point A and fixed point A, और A को फिक्स्ड पॉइंट मानते हुए हम सर्कल ड्रॉ कर देंगे। Draw the circle, draw line segment AB taking AB as radius and fixed point A, draw circle, draw circle. Similarly second point में क्या आएगा, तो सिमिलरली ऐसे ही आपको क्या करना है, तो similarly taking B as a fixed point, taking B as fixed point, अभी B को फिक्स्ड पॉइंट मानते हुए Taking B as a fixed point and AB as radius and AB as radius, draw a circle, draw a circle. Clear है? तो इस तरीके से आपने ये कर दिया। जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे एक सर्कल दूसरे सर्कल से इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट हो रहा है। तो थर्ड पॉइंट में आपको इस चीज को भी मेंशन करना है, the intersection point of both circles, the intersection point, the intersection of both circles are C and D. तो इन दोनों सर्कल का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है उनको हम पॉइंट सी और डी मेंशन कर देते हैं, ठीक है। अभी फोर्थ पॉइंट में क्या करना है तुम्हें, now join, now join C D, A B, ठीक है, A C, C B and A D and B D, सब पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन कर दो। तो देखना इससे फायदा क्या मिलेगा। अगर मैं ए सी से ज्वाइन कर दूं, बी सी से ज्वाइन कर दूं, ए डी से ज्वाइन कर दूं, डी बी से ज्वाइन कर दूं, तो देखिए ब्लू लाइंस क्या दिखा रही है, हमने ज्वाइन कर दिया। जैसे ही हम ज्वाइन करेंगे तो देखिए बाद में क्या बोला था, examine whether A B and C D are right angles. तो आपको ये एग्जामिन करना है कि ए बी और सी डी क्या राइट एंगल बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने ये काम किया, now join C D, A B, A C, C B and A D and B D. तो आप देखेंगे आपको एक क्वाड्रिलेटरल मिल रहा है ए बी सी डी। तो यहां पे मैं लिख देता हूं therefore A B C D is a quadrilateral, is a quadrilateral, is a quadrilateral where, where AC is equals to, AC किसके बराबर आएगा, तो AC बराबर आएगा AD के। क्यों सर? क्योंकि ये AC और AD दोनों रेडियस हैं सर्कल A के लिए, ठीक है। तो AC is equals to AD, इसके सामने एरो डाल के हम लिख देते हैं रेडियस, ठीक है। एंड और हम ये भी बोल सकते हैं कि BC is equals to BD, BC किसके इक्वल है, BD के। ये भी दोनों रेडियस हैं with circle with centre O, S, uh, with centre B, तो उस सर्कल के जिसका सेंटर B है, ठीक है ना। अभी तुम्हें एक चीज पता है कि जो ए बी है ये भी रेडियस है, तो इसका मतलब A B B C, B D, ये सब इक्वल है आपस में। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी, ये एक स्क्वायर है, क्योंकि ये वाली साइड इस साइड के और ये वाली साइड इस साइड के इक्वल है, और ये दोनों साइड भी इक्वल है क्योंकि इन दोनों सर्कल के लिए ए बी एक कॉमन रेडियस है। ठीक है, फॉर बोथ द सर्कल्स, अगर मैं यहाँ ब्लू पेन से लिखूं, for both circles, for both circles A B is common radius. तुमने यही तो मानते हुए सर्कल ड्रॉ किया था कि ए बी को कॉमन रेडियस मानते हुए आपने सर्कल ड्रॉ किए थे दो, तो ए बी कॉमन रेडियस है, तो therefore A B C D is square. और जैसे ही मैं इसको स्क्वायर बोलूंगा, ठीक है, तो जैसे ही मैं इसको स्क्वायर बोलूंगा, मैं ऐसा बोल दूंगा कि yes yes A B is perpendicular to C D. Clear है? तो yes, A B is perpendicular to C D. Whether A B and C D are right angles, तो yes they are at right angles, क्योंकि स्क्वायर की प्रॉपर्टी ही ऐसी होती है कि उसके बीच में बनने वाले जो डायगोनल्स होते हैं, अभी देखो ये जो क्वाड्रिलेटरल है, इस क्वाड्रिलेटरल के बीच में सी डी और A B as a diagonal का काम कर रहा है। तो जब आपने स्क्वायर प्रूफ कर दिया तो डायगोनल जो है वो खुद ही 90 डिग्री पे मैच हो रहे होंगे। तो इतना आसान क्वेश्चन था ये क्वेश्चन नंबर 5। तो हमने कर लिए फाइनली 5 क्वेश्चन जो कि एक्सरसाइज 14.1 में अवेलेबल थे। ठीक है, हमने वो पूरे 5 क्वेश्चन किए, थ्योरी आपको दे दी, यहाँ पे आपको एक्सरसाइज 14.1 भी करा दी। विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट सर कैसे वॉच करें, तो आपको टाइम, आपको टाइप करना है गूगल राजा के पास जाके Magnet Brains, इस तरीके से आपका ये पूरा ओपन होगा इंटरफेस। एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के हेड के नीचे आप क्योंकि सिक्स्थ क्लास में है, सिक्स्थ क्लास को क्लिक करिए। क्लिक करते ही सारे टीचर्स आपके सामने जो आपको मैथ्स, साइंस, सोशल, संस्कृत, हिंदी सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे आपको कंप्लीट तरीके से सारी टीचर्स आपको मिलेंगी। आपको जिन भी टीचर्स का वीडियो वॉच करना है उन टीचर्स की फोटो के नीचे वॉच नाउ क्लिक करिए और क्लिक करते ही आपके सामने आ जाएगा पूरा उन टीचर द्वारा पढ़ाया हुआ कोर्स प्रॉपर अरेंज मैनर में। जो सा चैप्टर वॉच करना है उस चैप्टर पे क्लिक करते ही आप आ जाएंगे उस वीडियो पे जो आप वॉच करना चाहते हैं। क्लियर है? तो इतना आसान है घर बैठे बैठे तैयारी करना, वो भी 100% फ्री एजुकेशन। ठीक है, बस यहाँ पे एक छोटा सा काम आप लोगों को करना है कि अभी लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दो। फायदा आपका भी है और इसके साथ साथ दूसरे बच्चों का भी है। आप सब्सक्राइब करेंगे तो वीडियोस आप तक जल्दी पहुंचेंगी, आप शेयर करेंगे तो दूसरे बच्चे उस चीज़ को देख पाएंगे, और लाइक करेंगे तो टीचर मोटिवेट होंगे। तो इस तरीके से आपको सिर्फ ये छोटा सा काम करना है, किसी को किसी तरह की कोई फीस पे नहीं करनी। क्लियर है? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.